एनपियस करमचारी लगातार ओल्ड पेंशन की बहाली को लेकर प्रदेश भर में करमिक अंशन पर बैठे हुए हैं। इस बीच में कॉंग्रिस नेताओं का करमचारियों को समर्थन मिल रहा है। इसी कड़ी में आज शिमला में कॉंग्रिस विधायक और महासचीव शित्य सिंग ने कहा कि प्रदेश की जैराम सरकार करमचारियों के प्रती उदासिन रवया अपनाए हुए हैं। मुख्यमंत्री अगर फिजूल खर्ची कम करेंगे तो करमचारियों को उल्ड पेंशन दी जा सकती है। कॉंग्रिस पार्टी ने भी सभी आर्थिक विशेश शग्यों से विचारवे मर्श करने के बाद उल्ड पेंशन को लागू करने का निर्ने लिया है। इसके लिए प्रदेश के खजाने में कोई ज्यादा बोज भी नहीं पड़ेगा लेकिन जैराम सरकार करमचारियों को पेंशन देने की मंचा ही नहीं रखते हैं। गुहार लगा रहे हैं। मगर कोई भी इस पर बात जो है मुख्यमंत्री जी ना विधान सभा के अंदर करते हैं ना भार करते हैं। और हमने दलगत राजनीती से उपर उठकर इस मुद्दे को एक सिंप्थेटिक व्यू लेकर कॉंग्रेस पार्टी ने ये निरने लिया है कि जब हमारी सरकार बनेगी तो हम इसकी बहाली करेंगे। और ये एक बहुत गलत ब्रहम देश के अंदर फिलाया जा रहा है कि इसके बहुत डायर फिनेंशल कॉंसिक्वेंसिस पर देश में होंगे। मैं समझता हूँ कि जहां पर जो मुख्यमंत्री और सरकार जो फजूल खर्चिया और चीजों के उपर कर रही हैं। वहां पर जो हमारे करमचारी है जो अपनी सेवाएं दे रहे हैं अगर उनके भविश्य को शुरक्षत करने के लिए अगर थोड़ा बजटरी ऐलोकेशन करना भी पड़े तो उसमें कोई जो है दोराय नहीं होनी चाहिए और उस तीज को करना चाहिए। और जिस तरीके से नोंने हमको समझाया भी है कि इसका बहुत ज़्यादा फैनाशल इंप्लिकेशन नहीं हैं तरीबन जो है च्छेसों साड़े च्छेसों करोड़ रुपए का इंप्लिकेशन है तो उस चीज को निश्टत तोर से किया जा सकता है और हमने वैसे भी जो हमार नान है कौशाल प्र heeft प्रदेश के अंदर हैं इसको करेंगे उसके लिए मचनवद है आज इनके साथ हम यहाँ पे ख़ड़े हुए हैं कॉइस todavía के सबीदों होग ने के खड़े हैं ये कोई पार्टी वाजी की बात नहीं है को राजनीती की बात नहीं है मगर जो इनका हक है वो उनको मिलना चाहिए और इसलिए आज हम यहां पर इनके साथ खड़े हैं